जी हाँ दोस्तों, Australia vs England के बीच एशेज सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच। आप सभी को बता दें दोस्तों, धमाकेदार बल्लेबाजी करते नजर आए यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के खतरनाक दो बल्लेबाज। दोस्तों इस समय बात करें टेस्ट रैंकिंग की तो ये दोनों बल्लेबाज दोस्तों ऊपरी क्रम पर नजर आ रहे हैं, लेकिन जिस तरीके की बल्लेबाजी ऑस्ट्रेलिया टीम ने करी और गेंदबाजी इंग्लैंड के द्वारा की गई, कहीं ना कहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा ये पूरा दिन। बात करेंगे इंग्लैंड की गेंदबाजी की भी, किस तरीके से कई बदलावों के बावजूद भी कप्तान जो रूट बेबस नजर आए मैदान पर, क्योंकि उनके दमदार गेंदबाज भी दोस्तों यहाँ पर पूरी तरीके से रोकने में नाकामयाब नजर आए ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों को। तो शुरुआत से शुरू से जानकारी देते हैं इस ऐसे सीरीज की किस तरीके से इसकी शुरुआत, कैसे दोस्तों इस टेस्ट मैच में पकड़ बनाई है ऑस्ट्रेलिया टीम ने पहले दिन के खेल से ही। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग अपडेट पाते रहें। तो बात कर रहे हैं Australia vs England के बीच चल रही सबसे खतरनाक सीरीज द एशेज सीरीज की। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें ये एशेज सीरीज खतरनाक सीरीजों में से एक मानी जाती है। एशेज का मतलब होता है राख, यानी कि किसी जलाने के बाद जो राख बचती है दोस्तों वो राख। जब दोस्तों समय है किस तरीके से इंग्लैंड का राज हुआ करता था क्रिकेट पर, तब दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने उन्हीं के घरेलू मैदानों पर जाके उनको हराया था और वहाँ से मीडिया और सारे फैंस दोस्तों ये बात कहते नजर आए थे कि किस तरीके से ऑस्ट्रेलिया टीम यहाँ पर कि इंग्लैंड क्रिकेट की जान लेकर जा रही है और उनके साथ अपने साथ लेकर जा रही है उनकी राख, जो जाली हुई राख बची हुई दोस्तों। और इसकी ट्रॉफी भी देखेंगे दोस्तों, कुछ इसी तरीके से डरावनी सी ट्रॉफी भी नजर आती है, वरना ऐसी ट्रॉफी आपको जल्दी देखने को नहीं मिलती है। बात करते हैं सेकंड टेस्ट मैच की, कंपैरिजन करेंगे फर्स्ट टेस्ट मैच से, क्या डिफरेंस इंग्लैंड की टीम में नजर आ रहा है, क्या वो इंग्लैंड की टीम यहां पर दावेदारी जीत कर पाएगी या ऑस्ट्रेलिया के मैदानों पर दोस्तों जो ऐसे सीरीज खेली जा रही है इस बार यहां पर फ्लॉप साबित दिखाई देगा इंग्लैंड की पूरी की पूरी बल्लेबाजी, बैटिंग और गेंदबाजी। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर शुरुआत से तो किस तरीके से दोस्तों ये मुकाबला शुरू हुआ। सुबह साढ़े नौ बजे भारतीय समय अनुसार एडिलेड ओवल के ओवल के मैदान पर दोस्तों ये मुकाबला खेला गया, पहले दिन का खेल, जहां पर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो कप्तान Steven Smith नजर आए, PatCummins नजर नहीं आए। सबसे बड़ा यहां पर डिफरेंस हमें देखने को मिला दोस्तों इनकी इस प्लेइंग इलेवन में, खतरनाक ये डिफरेंस है, क्योंकि उपकप्तान दोस्तों पहले टेस्ट मैच में Steven Smith थे, कप्तान PatCummins थे, लेकिन उन्होंने बयान दिया था कि मैं कप्तान भले से ही हूं लेकिन फैसले अधिकतर Steven Smith के ही होंगे। उसके बाद इंग्लैंड के कप्तान जो रूट ही हमें देखने को मिले। अब ऑस्ट्रेलिया की खतरनाक प्लेइंग इलेवन में दोस्तों यहाँ पर David Warner, Marcus Harris, Marnus Labuschagne, Steve Smith, Travis Head खतरनाक बल्लेबाज, Cameron Green, Alex Carey, Mitchell Neser देखने को मिले PatCummins की जगह पर, Mitchell Starc, Jhye Richardson की एंट्री भी साथ साथ Nathan Lyon हमें देखने को मिले, यानी कि जोश हेजलवुड की जगह Jhye Richardson और मिचेल नासिर आए दोस्तों यहां पर PatCummins की जगह। अब इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन में भी काफी बदलाव हमें देखने को मिले, क्योंकि दो खतरनाक गेंदबाजों की वापसी हुई तो दो खतरनाक गेंदबाजों को बाहर बैठना पड़ा।
Rory Burns, Haseeb Hameed, Dawid Malan, Joe Root, Ben Stokes, Ollie Pope, Jos Buttler, Chris Woakes, Ollie Robinson, Stuart Broad और James Anderson हमें इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन में वहीं देखने को मिले। वहीं बात करें फर्स्ट टेस्ट मैच की दोस्तों, तो यहाँ पर हमें इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन मार्क वुड और Jack Leach देखने को मिले थे। तो मार्क वुड Jack Leach को बाहर बैठाते हुए Stuart Broad और James Anderson की वापसी कराई। वहीं दोस्तों PatCumminS यहाँ पर नहीं खेले इस मुकाबले को, साथ ही साथ दोस्तों जोश हेजलवुड मुकाबले को मिस करते नजर आया। यानी दोनों ही टीमों ने दो दो चेंजेस के साथ मैदान पर उतरने का फैसला किया और दो दो का आंकड़ा दोस्तों बहुत नजर आया मैदान पर, क्योंकि बात करें तो इस समय दो सौ इक्कीस रन पर दो विकेट के नुकसान पर ऑस्ट्रेलिया की पारी है पहले दिन की समाप्ति पर। और बात करें यहां पर बल्लेबाजी की, तो बल्लेबाजी बहुत ही ज्यादा बेहतरीन David Warner और Marnus Labuschagne ने की। इस समय बात करें तो सेकंड नंबर पर दोस्तों Marnus Labuschagne टेस्ट रैंकिंग में, और इनसे उम्मीद भी की जाती है ऐसी बल्लेबाजी की। आज दूसरे दिन का खेल होगा, इनके शतक की उम्मीद होगी हर किसी को। यहां बात करें दोस्तों शुरुआत से, तो ऑस्ट्रेलिया टीम यहां बल्लेबाजी करने के लिए उतरी, क्योंकि टॉस ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता था। एडिलेड ओवल के मैदान पर दोस्तों ऐतिहासिक ये मैदान है, पहला जो मैच था वो ब्रिस्बेन गाबा के मैदान पर हुआ था। वहां पर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने बड़े ही आसानी से जीत दर्ज कर ली थी और वो जीत थी दोस्तों बहुत बड़ी, नौ विकेट से जीत थी वो। चौथे दिन के खेल पर ही वो खेल समाप्त कर दिया था। लेकिन यहाँ पर पहले दिन का खेल जिस तरीके से इंग्लैंड खेलती नजर आई, शुरुआती विकेट हासिल करी थी, उससे लग रहा था कि इंग्लैंड बहुत तगड़ा यहाँ पर वापसी करने वाली है और Stuart Broad और James Anderson की यहाँ पर वापसी टीम को फायदा देगी। लेकिन दोस्तों आठवें ओवर की तीसरी गेंद पर चार रन पर Marcus Harris के रूप में इंग्लैंड को पहली सफलता मिलती है। Stuart Broad दोस्तों यहाँ पर लेते हैं विकेट और कैच पकड़ते हैं Jos Buttler बहुत ही खूबसूरती से। Jos Buttler की वो शानदार कैच सोशल मीडिया पर उनका वीडियो वायरल हो रहा है। बहुत ही जबरदस्त Marcus Harris की कैच पकड़ी थी, बिना चौके छक्के लगाए Marcus Harris तीन रन बनाकर अट्ठाईस गेंदों में वापस लौट जाते हैं पवेलियन। David Warner का साथ देने के लिए Marnus Labuschagne मैदान पर एंट्री लेते हैं, जो समय सेकंड नंबर रैंकिंग में इस समय टेस्ट की। Marnus Labuschagne यहां से बल्लेबाजी करना शुरू करते हैं, धीमी गति से बल्लेबाजी करते हैं, क्योंकि दूसरे छोर पर David Warner जैसा अगर खतरनाक बल्लेबाज मौजूद है तो सामने कौन ही रिस्क लेना चाहेगा। तो Marnus Labuschagne यहां से बल्लेबाजी करना शुरू करते हैं तो पता लगता है किस तरीके से उनकी फॉर्म जबरदस्त चल रही है और इंग्लैंड के खासा गेंदबाज सभी यहां पर दोस्तों फ्लॉप दिखते हैं। ऐसा कोई नजर नहीं आया कि यहां पर किसी एक ही गेंद बहुत ही मजबूती से इस मैदान पर एडिलेड ओवल के यहाँ पर पड़ दी हो टप्पे के साथ, क्योंकि पिछले मुकाबले की बात करें तो Ollie Robinson ने मैच चेंज कर दिया था, शुरुआत में विकेट लेकर मार्क वुड ने विकेट ली थी, साथ ही साथ Jack Leach को विकेट मिलती नजर आई थी। तो ये कुछ खिलाड़ी थे जो मैच को पलटने में काफी भूमिका निभाए थे। लेकिन उसके बावजूद भी फर्स्ट टेस्ट मैच में दोस्तों इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी के दौरान चार सौ पच्चीस रन बनाए थे, वहां पर चौरानवे रन की खतरनाक पारी खेली थी वार्नर ने और लाबुशाने ने चौहत्तर रन की पारी खेली थी। तो इन दोनों की पारी के दम पर ही दोस्तों फर्स्ट टेस्ट मैच की फर्स्ट इनिंग में ही ऑस्ट्रेलिया टीम ने बढ़त बना ली थी। और एक बार फिर से इन दोनों बल्लेबाजों का बल्ला चला और एक सौ बहत्तर रन की पार्टनरशिप इन दोनों बीच की इन दोनों के बीच हमें देखने को मिली, जिसमें दोस्तों एक सौ यानी कि 167 बॉल्स में 95 रन की पारी, यानी पचानवे रन की पारी खेलते नजर आए खतरनाक बल्लेबाज David Warner. 11 चौके दोस्तों David Warner ने लगाए। Ben Stokes ने इनका विकेट लिया था दोस्तों जब टीम का चल रहा था पैंसठवां ओवर, तब Ben Stokes ने सेकंड सेशन में इनका विकेट लेकर बड़ी सफलता दिलाई टीम इंग्लैंड को, वरना ये जोड़ी टूटना बहुत मुश्किल नजर आ रहा था और इस जोड़ी तोड़कर Ben Stokes ने बहुत बड़ा काम किया। James Anderson, Stuart Broad, Chris Woakes और Ollie Robinson जैसे गेंदबाज यहां पर जब काम नहीं कर पाए तो टीम के ऑलराउंडर Ben Stokes ने बड़ी भूमिका निभाते हुए पचानवे रन पर चलता किया David Warner को। अगर इनका शतक लग जाता तो और खतरनाक हो जाते, लेकिन फिर से दोस्तों दूसरी बार नर्वस नाइंटी जो कहा जाता है वो यहाँ पर परफेक्ट बैठता है, क्योंकि पिछले मैच में भी फर्स्ट इनिंग के दौरान नर्वस नाइंटी पर David Warner का विकेट गिरा चौरानवे रन पर, और ये सेकंड मैच है टेस्ट का, इसमें फर्स्ट इनिंग के दौरान पचानवे पर पहुंचे, छह रन दूर थे यहाँ पर दोस्तों। आज के दिन तो इनका बल्ला भी खूब चल रहा था, लेकिन विकेट लेकर बड़ी खुशी बनाई यहां पर David Warner के खिलाफ Ben Stokes ने। Stuart Broad ने कैच पकड़ा था David Warner का। Marnus Labuschagne ने दोस्तों दो सौ पचहत्तर गेंदों में पचानवे रन की खतरनाक पारी खेली और अभी भी नाबाद है सात चौके की मदद से। David Warner ने ग्यारह चौके लगाए अपनी इस पारी में, छप्पन का उनका स्ट्राइक रेट था। Steven Smith ने दोस्तों इकहत्तर गेंदों में अट्ठारह रन की पारी खेली दो चौके की मदद से। टोटल दोस्तों इसमें दो सौ इक्कीस रन दो विकेट के नुकसान पर ऑस्ट्रेलिया का स्कोर है। बात करें इंग्लैंड के तेज गेंदबाजों की तो James Anderson, Stuart Broad, Chris Woakes, Ollie Robinson, Ben Stokes, पांच तेज गेंदबाज हैं और एकमात्र जब कमी खली स्पिनर की तो Joe Root को खुद को गेंदबाजी करनी पड़ी। ग्यारह ओवर आज Joe Root भी करते नजर आए, एक ओवर मेडन डाला, सैंतीस रन दिए। दूसरी तरफ दोस्तों James Anderson ने अट्ठारह ओवर डाले, नौ ओवर मेडन दिए लेकिन उनतीस रन दिए, यानी कि किफायती गेंदबाजी करी लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी। सोलह ओवर में पांच ओवर मेडन कराते हुए Stuart Broad को चौंतीस रन देते हुए एक विकेट हाथ लगी। तो Ben Stokes ने भी तेरह ओवर के अंदर एक विकेट हासिल कर लिया पचास रन देते हुए। Chris Woakes, Ollie Robinson अभी खाली हाथ है। नवासी ओवर का खेल दोस्तों पहले दिन के खेल में देखने को मिला। अच्छी बात है क्योंकि पिछले अगर मैच की बात करें तो बारिश की खलल और धीमी रोशनी खलल हमें देखने को मिली थी। पिंक बॉल ये टेस्ट चल रहा है दोस्तों, डे नाइट टेस्ट है, जिसकी वजह से ये टेस्ट मैच में ओवर्स ज्यादा हमें देखने को मिले। तो कुल मिलाकर बात करें डे वन स्टंप तक ऑस्ट्रेलिया की टीम की मजबूती यहां पर देखने को मिल रही है। दो ही विकेट खोया तीन सेशन में, दो सौ इक्कीस रन बना दिए हैं। पिचानवे पर David Warner आउट हुए। Marnus Labuschagne पिचानवे रन पर खेल रहे हैं दो सौ पचहत्तर गेंदों पर। अगले दिन यानी कि शुरुआत में ही बहुत जल्दी अपने शतक की ओर देखेंगे। Steven Smith अट्ठारह रन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो यहां पर दो धाकड़ बल्लेबाज अभी भी टिके हुए हैं, लेकिन James Anderson और Stuart Broad कंधों पर बहुत बड़ा दारोमदार रहेगा अपनी टीम इंग्लैंड को वापसी कराने का, क्योंकि अगर ये विकेट नहीं मिली तो दूसरे दिन का खेल भी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में जा सकता है। आठ विकेट उनके हाथ में और अभी यहां पर दोस्तों और भी खतरनाक बल्लेबाज आने बाकी हैं, क्योंकि बेंच पर अभी Travis Head, Cameron Green जैसे बल्लेबाज बैठे हुए हैं। तो दूसरे दिन के खेल के इंतजार रहेगा। ये तो दोस्तों पहले दिन का खेल का पूरा स्कोर कार्ड हाईलाइट। उम्मीद करता है आप सभी को पसंद आई होगी जानकारी। Next9sports की रिपोर्ट।